वबरकातुहू। आज का मैं ये वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो मेरी तरह MAC यूज़ करते हैं और उनकी आदत है YouTube पे लाइव स्ट्रीम करना या YouTube पे वीडियोस अपलोड करना, और फिर जब वीडियोस अपलोड करने के बाद वो अपना वीडियो देखते हैं उनकी क्वालिटी लो होती है। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को मैंने काफ़ी गूगल सर्च किया, YouTube पे सर्च किया, लेकिन हमारे लिए, हम MAC Users के लिए, इसके लिए किसी ने अभी तक कुछ भी नहीं अपलोड किया, तो मुझे कोई भी इंफॉर्मेशन इसके रिलेटेड नहीं मिली। तो ये मैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो अक्सर क्या देखा जाता है, अगर हम आप अपनी चैनल में आपको अपनी चैनल दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने दो वीडियोस अपलोड किए हैं। एक ये वीडियो है जो मैंने अपलोड किया हुआ है, और जब मैं इसको प्ले करता हूँ, प्ले किया हुआ अगर मैं 360 Resolution इसका सिलेक्ट करता हूँ, 360 पे भी ठीक ठाक क्लियर इमेज आ रही है। ठीक है, और मेरा दूसरा वीडियो जो मैंने लाइव स्ट्रीम किया है, और लाइव स्ट्रीम में अगर मैं इसकी क्वालिटी 720 भी रख रहा हूँ, स्टिल इसकी क्वालिटी क्लियर नहीं है। ठीक है, तो इसका क्या रीज़न है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, हम वो डिस्कस कर लेते हैं। और मैं ये सोल्यूशन बताऊंगा कि, कि लाइव स्ट्रीम में क्या सेटिंग्स करेंगे और जब हम अपलोड करेंगे तब हम क्या सेटिंग्स लेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम डायरेक्टली पहले एक नया विंडो खोल के YouTube पे जाते हैं। YouTube पे जाने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली सेटिंग्स में, सेटिंग्स में हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्लेबैक एंड परफॉर्मेंस, उसमें, और यहाँ पे हमारे पास ये तीन ऑप्शंस आते हैं ए वी वन सेटिंग के। एक आता है auto recommended, prefer A V one for H D, always prefer A V one. तो मैं ये बताना चाहता हूँ, इन केस आपके पास कोई अपलोडेड वीडियो है, सॉरी इन केस आपके पास कोई रिकॉर्डेड वीडियो है जो आप अपलोड करना चाहते हैं, तो ये तो ऑब्वियस है, वो जब आपने रिकॉर्ड किया होगा बेस्ट क्वालिटी में रिकॉर्ड किया होगा, तो जब उसको अपलोड करना हो YouTube पे तो हमेशा ये सेटिंग्स, ये वाली सेटिंग चूज़ कीजिए, ऑटो रिकमेंडेड। इसमें ये फ़ायदा है कि जो जब आपने अपना वीडियो अपलोड किया होगा, सॉरी अपलोड नहीं रिकॉर्ड किया होगा, उस टाइम पे जिस क्वालिटी पे वो रिकॉर्ड हुआ होगा उसी क्वालिटी पे वो अपलोड भी होगा, तो उसकी क्वालिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, Low Quality वीडियो नहीं बनेगा। ठीक है, लेकिन जब हम लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, ठीक है, तो लाइव स्ट्रीम में हम ऑटो नहीं रख सकते। ऑटो का मतलब ये होता है लाइव स्ट्रीम में कि जैसी नेट की स्पीड होगी उसी हिसाब से आपका वीडियो अपलोड होता जाएगा YouTube पे। तो इसमें इशू है, बहुत सारी जगह ऐसे है, जैसे जिस जगह से मैं बिलोंग करता हूँ, मैं कश्मीर से बिलोंग करता हूँ, यहाँ पे अभी भी टू जी है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, तो हम ये प्रॉब्लम फेस करते हैं कि यहाँ पे स्पीड काफ़ी कम है। तो उस केस में अगर मैं ऑटो में अपना ऑटो मोड सेलेक्ट करूँगा तो मेरा बहुत लो Resolution पे लाइव स्ट्रीम वीडियो अपलोड होगा, और फिर अगर कोई 720 पे 1080 पे भी देखेगा स्टिल उसको Low Quality ही दिखेगा। तो मैं प्रेफर करूँगा, तो उसके लिए क्या करोगे, prefer A V one for H D. अगर ये चीज़ सेलेक्ट करोगे तो तुम्हारा जो वीडियो है वो four eighty P, four eighty resolution पे अपलोड हो जाएगा। नो मैटर कैसी वीडियो की, कैसी इंटरनेट की स्पीड है, हमेशा 480 पे ही अपलोड होगा। लेकिन इसमें एक इशू आएगा, जो लोग आपको लाइव स्ट्रीम देख लाइव देख रहे हैं ऑब्वियसली उनको बफर होना स्टार्ट होगा, उनको डिले आना स्टार्ट होगा, ठीक है। और अगर ये वाला चूज़ करोगे always prefer A V one, इसमें जो वीडियो अपलोड होगा, जो वीडियो रिकॉर्ड होगा फिर अपलोड होगा YouTube पे लाइव वाला, वो एच डी क्वालिटी का, एच डी क्वालिटी का रिकॉर्ड होगा, ठीक है। उसमें ऑब्वियसली ज़्यादा लैग्स आएंगे और ज़्यादा बफर होगा। तो इन केस कोई नेट की प्रॉब्लम नहीं है तो मैं ये प्रेफर करूँगा अपलोड करते टाइम कोई रिकॉर्डेड वीडियो है अपलोड करते टाइम ऑटो यूज़ कर लो, और अगर लाइव स्ट्रीम कर रहे हो तो इन दोनों में से एक चूज़ कर लो, ठीक है। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो मेरी जो चैनल है उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।